दोस्तों आज के इस वीडियो में अपन बात करेंगे सेविंग बैंक अकाउंट और इनकम टैक्स एक्ट से रिलेटेड जितने भी रूल्स एंड प्रोविजन हैं उन सब के बारे में, जो आपको ध्यान में रखना बहुत जरूरी है और उनको फॉलो करना जरूरी है। अगर आप उनको फॉलो नहीं करते हैं तो आपको इनकम टैक्स डिपार्टमेंट की तरफ से income tax notice आ सकता है। आपसे बस एक ही रिक्वेस्ट है, इस वीडियो को एंड तक जरूर देखें और आपके जितने भी डाउट हैं वो सभी के सभी क्लियर हो जाएंगे। और अगर फिर भी कोई डाउट रहता है तो आपको इसी वीडियो में पता चल जाएगा आपको क्या करना है। इस वीडियो में क्या क्या पॉइंट्स कवर होंगे तो आप स्क्रीन पर देख सकते हैं। ये सारे के सारे पॉइंट अपन इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। जैसे कि एक पर्सन कितने सेविंग अकाउंट रख सकता है, कितना एक साल में वो अपने अकाउंट में कैश डिपॉजिट करवा सकता है और कितना कैश विड्रॉ कर सकता है, और उसी के साथ साथ ऑनलाइन कितना पैसा रिसीव कर सकते हैं और कितना सेंड कर सकते हैं एक साल के अंदर, और मैक्सिमम आप अपने सेविंग अकाउंट में कितना बैलेंस रख सकते हैं। उसी के साथ साथ जो सेविंग अकाउंट होता है उसके अंदर जो बैलेंस होता है उसके ऊपर क्या आपका टैक्स लगता है, या फिर अगर आपने कोई भी लिमिट क्रॉस कर दी है, जितनी भी आपको लिमिट बताई, तो आपको income tax notice आ सकता है या नहीं, और अगर आपको नोटिस आता है तो आपको क्या क्या करना पड़ेगा। तो इन सभी पॉइंट को अपन बारी बारी से कवर करेंगे। देखिए, काफ़ी लोगों के मन में सवाल होता है कि आप कितने बैंक में अपना अकाउंट ओपन करवा सकते हैं। आप में से काफ़ी लोगों का कमेंट आता है कि पूछते हैं सर मेरे पांच बैंक में अकाउंट है, मेरा आठ बैंक में अकाउंट है, तो इससे कोई इशू होगा या नहीं। कोई बोलता है मेरा दस बैंक में अकाउंट है। तो देखिए, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया और इनकम टैक्स एक्ट या फिर किसी भी इंडियन लॉ में ऐसा कोई भी पॉइंट मेंशन नहीं है कि आप मैक्सिमम इतने सेविंग अकाउंट रख सकते हैं। तो आप जितने बैंक में अकाउंट ओपन करवाना चाहें करवा सकते हैं, आपको कोई भी इशू नहीं होने वाला है। लेकिन दो सजेशन है आपके लिए मेरी तरफ से। नंबर एक, आप जितने ज़्यादा सेविंग अकाउंट रखेंगे उतना ज़्यादा आपको मैनेज करना पड़ेगा और उतने ही बैंक के चार्जेस वगैरह आपके डिडक्ट होंगे हर अकाउंट से। और दूसरा, अगर आप अपनी इनकम टैक्स रिटर्न फाइल करते हैं तो वहाँ पर आपको अपने सेविंग अकाउंट की डिटेल देनी होती है। तो वहाँ पर जितने भी आपके सेविंग अकाउंट है उन सब का अकाउंट नंबर आपको बताना पड़ेगा। तो आपके लिए अच्छा यही होगा, जितने कम बैंक में आप अपना अकाउंट रखेंगे आप उसको ईजिली मैनेज कर पाएंगे। अगला सवाल आता है, एक साल में यानी कि एक फाइनेंशियल ईयर में आप अपने सेविंग बैंक अकाउंट में कितना कैश डिपॉजिट करवा सकते हैं। ऑनलाइन की बात अपन आगे करेंगे, अभी बात करते हैं सिर्फ कैश की। तो इनकम टैक्स एक्ट में एक सेक्शन है two eighty five B A, उसके अकॉर्डिंग अगर आप अपने सभी बैंक अकाउंट का मिलाकर सेविंग अकाउंट जो है, सिर्फ सेविंग अकाउंट की बात हो रही है, फिक्स्ड डिपॉजिट या करंट अकाउंट की बात नहीं हो रही है, तो सेविंग अकाउंट में अगर आप एक साल में दस लाख रुपए से ज़्यादा का कैश डिपॉजिट करवाते हैं तो वो आपकी डिटेल जो है बैंक इनकम टैक्स डिपार्टमेंट को सेंड कर देगा। और वही बात करें एक साल में अपने ही बैंक अकाउंट से कैश विड्रॉ करने पर क्या आपको टैक्स लगेगा, क्या आपको income tax notice आ सकता है? तो देखिए, वैसे तो बैंक अकाउंट आपका है, पैसा भी आपका है, आपने ही जमा करवाया होगा, इसीलिए आप विड्रॉ कर रहे हैं, तो कैश विड्रॉ पर लिमिट तो नहीं लगनी चाहिए। लेकिन कैश विड्रॉवल पर भी एक साल में टोटल लिमिट है जो, अगर आप बीस लाख रुपए से ज़्यादा का कैश विड्रॉ करते हैं तो उसके ऊपर आपका टी डी एस काटा जाएगा बैंक की तरफ से, और वो जो टैक्स अमाउंट है वो गवर्नमेंट को जमा करवा दिया जाएगा, यानी कि इनकम टैक्स डिपार्टमेंट को जमा करवा दिया जाएगा। अब इससे क्या होता है, आपका जो टी डी एस काटा है, अगर आपकी इनकम जो है वो टैक्स लिमिट से कम है तो आप उस टी डी एस को रिफंड भी क्लेम कर सकते हैं। लेकिन इनकम टैक्स डिपार्टमेंट के पास आपकी इंफॉर्मेशन पहुंच गई कि आपने बीस लाख रुपए से ज़्यादा का कैश विड्रॉ किया है। अब सवाल आता है, अगर आपने लिमिट से ज़्यादा का कैश डिपॉजिट करवा दिया या विड्रॉ कर लिया तो क्या होगा। अब देखिए, इनकम टैक्स डिपार्टमेंट को आपकी डिटेल मिल गई है, वो चेक करेंगे, वो आपकी इनकम टैक्स रिटर्न चेक करेंगे। अगर आपने इनकम टैक्स रिटर्न फाइल कर रखी है, आपका बिजनेस है, आपने बता रखा है कि आपके बिजनेस की इनकम होती है आपको कैश में, तो तो कोई इशू नहीं होने वाला है, आपको कोई इशू नहीं होगा। आप बिजनेस एक्सपेंसेस करते हैं तो उसके लिए आपको कैश की ज़रूरत पड़ती है, तो उतना कैश आपने विड्रॉ भी कर लिया तो कोई इशू नहीं है। लेकिन अगर आपने इनकम टैक्स रिटर्न ही फाइल नहीं किया और साल भर में आपने दस बारह लाख रुपए का कैश जमा करवा दिया है बैंक अकाउंट में, तो ऐसे में आपको प्रॉब्लम हो सकती है। इनकम टैक्स डिपार्टमेंट से आपको नोटिस आ सकता है, ये पूछा जा सकता है कि आपके पास ये कैश कहाँ से आया, आपने जो अपने बैंक अकाउंट में जमा करवाया है, फिर आपको उसका जवाब देना पड़ेगा। अगर आप रिप्लाई दे देते हैं तो तो ठीक है, अगर आपका रिप्लाई जो है वो इनकम टैक्स डिपार्टमेंट के ऑफिसर को सही नहीं लगता है तो आपके ऊपर काफ़ी सारी पेनल्टी, काफ़ी सारे लेट फीस, काफ़ी सारे टैक्सेस लग सकते हैं। अब बात करते हैं ऑनलाइन कितना पैसा आप अपने अकाउंट से सेंड कर सकते हैं, कितना पैसा रिसीव कर सकते हैं एक साल के अंदर, एक फाइनेंशियल ईयर के अंदर। तो देखिए, गवर्नमेंट नहीं चाहती कि आप ऑनलाइन ट्रांजैक्शन करना बंद कर दो, गवर्नमेंट यही चाहती है कि आप ऑनलाइन ट्रांजैक्शन करो, ज़्यादा से ज़्यादा ऑफलाइन ट्रांजैक्शन को बंद करो। पैसा रिसीव करना हो रिसीव करो, सेंड करना हो सेंड करो, जितनी मर्जी आप उतना ऑनलाइन ट्रांजैक्शन कर सकते हो। इनकम टैक्स जो है वो ट्रांजैक्शन पे नहीं लगता है, वो लगता है आपके प्रॉफिट पे। अब अगर आपका प्रॉफिट पूरे साल भर का ढाई लाख रुपए से ज़्यादा है तो भी आप इनकम टैक्स रिटर्न फाइल नहीं कर रहे हैं, या आपका प्रॉफिट पाँच लाख रुपए से भी ज़्यादा है तो भी आप इनकम टैक्स रिटर्न फाइल नहीं कर रहे हैं और कोई टैक्स भी पे नहीं कर रहे हैं, तो ऐसे में आपके साथ प्रॉब्लम हो सकती है। अब आप काफ़ी सारे ट्रांजैक्शन करते हैं और आपने प्रॉफिट भी कमा लिया वहाँ से पाँच छः लाख रुपए का, और उसके बाद भी आप इनकम टैक्स रिटर्न फाइल नहीं करते हैं, तो ऐसे में आपको इनकम टैक्स की तरफ से नोटिस आ सकता है। एक और सवाल काफ़ी लोगों के मन में आता है कि अपने saving account में कितना बैलेंस रख सकते हैं मैक्सिमम। तो देखिए, आप कितना भी पैसा कमा सकते हैं, उस कमाए हुए पैसे को आप अपने बैंक अकाउंट में रख सकते हैं। तो ऐसी कोई भी लिमिट नहीं है कि एक करोड़ दो करोड़ आप इतना ही पैसा अपने बैंक में रख सकते हैं। आपके पास जितना पैसा है आप उसको बैंक में रख सकते हैं। लेकिन अगर आपके पास सपोज एक साल में पाँच लाख रुपए थे और अगले साल में आप बीस लाख रुपए और कहीं से जमा करवा देते हैं, यानी कि आपके बैंक अकाउंट में पच्चीस लाख रुपए एक्स्ट्रा हो जाते हैं, तो ऐसे में इनकम टैक्स डिपार्टमेंट आपसे पूछेगा ये पैसा आपके पास कहाँ से आया। अगर आपने अपनी इनकम टैक्स रिटर्न फाइल कर रखी है, बता रखा है कि हाँ हमारी ये इनकम है, यहाँ से आपके पास पैसा आया, तो तो कोई इशू नहीं है। अगर आप इनकम टैक्स रिटर्न ही फाइल नहीं करते हैं, कोई भी आपके पास सोर्स नहीं है इनकम का, और आप वहां पर सीधा अपने बैंक अकाउंट में बीस लाख रुपए इंक्रीज कर देते हैं, दस बारह लाख रुपए भी इंक्रीज कर देते हैं, तो भी आपके पास इनकम टैक्स की तरफ से इंक्वायरी आ सकती है, आपसे पूछा जा सकता है ये आपके पास कैश या फिर आपने जो भी पैसा जमा करवाया, जहां से भी आपके पास ये पैसा आया है, ये कहां से आया, आपने इसके ऊपर इनकम टैक्स पे क्यों नहीं किया, तो फिर उसका आपको रिप्लाई देना पड़ेगा। अब जैसा कि आपको पता होगा saving account में जो भी पैसा आपका पड़ा होता है उसके ऊपर आपको इंटरेस्ट भी मिलता है। तो आपको जो इनकम टैक्स रिटर्न फाइल करनी होती है उसमें saving account से इंटरेस्ट वाली इनकम को भी डिक्लेयर करना चाहिए। वहां पर आपको दिखाना चाहिए आपकी जितनी भी saving account से इनकम आई है। saving account से होने वाली इंटरेस्ट इनकम अगर दस हज़ार रुपये तक है एक साल की तो वो टैक्स फ्री होती है, लेकिन अगर सारे बैंक की मिलाकर इनकम दस हज़ार रुपये से ज़्यादा हो जाती है saving account की इंटरेस्ट इनकम, तो आपको उसके ऊपर भी इनकम टैक्स पे करना होता है अपने स्लैब के अकॉर्डिंग। यानी कि आप जिस भी स्लैब में आते हैं, जिस परसेंट से आपके ऊपर टैक्स लगता है, उसी अकॉर्डिंग आपको saving account की इंटरेस्ट इनकम के ऊपर भी टैक्स पे करना पड़ेगा। अब अगर आपको लगता है पिछले साल में या इस साल में आपसे कोई भी बड़ी ट्रांजैक्शन हो गई है या फिर कोई भी लिमिट क्रॉस हो गई है, तो आपको क्या करना चाहिए, आपको सिंपली अपनी इनकम टैक्स रिटर्न फाइल कर देनी चाहिए और जितना भी आपका प्रॉफिट है वो डिक्लेयर कर देना चाहिए। आपका जितना भी सैलरी है वो या फिर आपको बता देनी चाहिए और उसके ऊपर जो भी टैक्स बनता है वो आपको पे कर देना चाहिए। इससे क्या होगा, जो भी आपको नोटिस आने का चांस है वो निन्यानवे परसेंट तक आपका कम हो जाएगा। और इनकम टैक्स रिटर्न कैसे फाइल करना है, काफ़ी सारे वीडियोस आपको यूट्यूब पर मिल जाएंगे। और इसके बाद भी अगर आपका कोई सवाल रहता है तो आप कमेंट में पूछ सकते हैं। उसके अलावा आप मेरे को इंस्टाग्राम पर फॉलो करके मैसेज भी कर सकते हैं। तो इस वीडियो में इतना ही था। उम्मीद करते हैं आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर ये वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करना, चैनल पर नए हो तो चैनल को Subscribe करना। मिलते हैं आपसे फिर किसी नए और इंटरेस्टिंग वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा।